इतना हम महामूर्ख तो ना बने। जितना हम भगवान को जानते हैं उतना माया के ज्ञानी बनना है। माया को नहीं जान पाएंगे, धोखा खाएंगे। क्योंकि बाप सर्वशक्तिवान है तो माया भी कोई कम नहीं है, माया भी सर्वशक्तिवान है। भगवान का राज आधा कल्प चलता है तो माया का भी राज्य आधा कल्प चलता है। भगवान ने सोने की द्वारिका रचते हैं तो माया भी कम नहीं है, माया भी सोने की लंका रचते हैं। समझना है, माया कम नहीं है। तो जितना हम भगवान को जानते हैं उतना माया के ज्ञानी बनना है। माया को नहीं जान पाएंगे, धोखा खाएंगे, भगवान से बेमुख कर देगा। समझा? भगवान से भी शक्तिशाली माया को दिखाया। मायावी रावण, रावण को राम से भी शक्तिशाली दिखाया। इतने शक्तिशाली रावण को दिखाया, सभी तत्वों को गुलामी बना कर रखा है, सभी देवताओं को देवियों को वश कर लिया था, पांच तत्वों को वश करके अपने दासी बना कर रखा था। जल देवता उसके घर में बंदी थे, बंदी, उनके आज्ञा पर चलेंगे। अग्नि देवता बंदी थे, जब चाहे उनको आज्ञा देंगे तो इशारा से वो काम करेंगे। पवन देवता, सभी देवता उनके घर में दासी थे। कौन सा समय था? कौन सा समय था? भगवान कहते यही तो समय है। घर घर में साइंस का ये मायावी दुनिया है। जल देवता हमारे नलके में बंदी है, जब चाहे नलके में, जब चाहे हमारे इशारे पर खोलेंगे, काम करेंगे। अग्नि देवता है हमारे चूल्हे में बंदी है, हमारे इशारे से काम करेगा, एक बटन दबाएंगे अग्नि काम करेगा। पवन देवता हमारे इशारे पर हवा करेंगे। ये समय अभी है, ये मायावी दुनिया है, ये सोने की लंका मायावी दुनिया। लोग कहते ये तो स्वर्ग है, स्वर्ग में और क्या मिलेगा? तो यही स्वर्ग समझ रहे हैं। ये मायावी दुनिया है। ये मायावी रावण कभी भगवान का रूप बन सकता है, शास्त्र में दिखाया हुआ है। न? राम और रावण की लड़ाई हुई थी तो रावण की सेनाएं राम की सेनाएं लड़ रहे हैं आपस में। रावण ने ऐसे धुंधला बाण मारा कि रावण की सेनाओं को राम जैसा दिखाई दे रहे हैं।
और बानर सेना लड़ने में मूझ रहे हैं, सभी राम हैं, कैसे मारे, मायावी दुनिया है। तो रावण के पास ऐसे बाण हैं। रासुरों में भी वैसी शक्ति है। क्या कहते हैं, राम की सेनाओं के बीच में ना असुर आ गए था, वो भी हनुमान का रूप लेकर। हनुमान उन्हों के साथ, बानर सेना ही है ना, तो बानर सेना बनकर उन्हों के साथ घूम रहे थे। दिखा है ना सारे रामायण में। तो मायावी शक्ति ऐसे है, कुछ भी रूप ले सकते हैं, भगवान जैसा बन सकता है, कंफ्यूज नहीं होना चाहिए। भगवान के कार्यों को हमें समझना, इतना हमने भगवान को जान लिया, समझ में आना चाहिए भगवान का कार्य क्या है, भगवान का कर्तव्य क्या है। भगवान आए, इतना बेहद एक यज्ञ रचा है, विश्व भर में व्यापक हो गए। भगवान किसके द्वारा ज्ञान देते हैं? ब्रह्मा के द्वारा। ब्रह्मा के द्वारा ब्राह्मण रचते और ब्राह्मणों को ही ज्ञान देते हैं। इस ज्ञान के अथॉरिटी ब्राह्मण बनते हैं। ब्राह्मण माना ब्रह्मा कुमार कुमारिया। कभी ऐसे अज्ञान में आ ना जाए, कभी ऐसा हम भ्रमित ना हो जाए अज्ञानता में, मायावी ये चर्चा में कभी हम ज्ञान से भ्रमित ना हो जाए, भगवान के कर्तव्यों से हम समझने में बेमुख ना हो जाए। आखिर मुरली ही सुनाते रहेंगे, भगवान आते रहेंगे, आखिर भी कब तक भगवान ने कह कर गया, भगवान कह कर गया ना, आखिर भी कब तक ऐसे आते रहेंगे, मिलते रहेंगे, आखिर विदाई लेंगे ना, आखिर हमें जाना है ना, या आते रहेंगे, एक शरीर छोड़ा दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ऐसे आते रहेंगे नहीं ना। भगवान ने एक गीत बनाया, इतना दिन बाबा आए हैं तुम्हारे से मिलने के लिए, अब तुमको आना है वतन में तुमको मिलने के लिए। सुनते हैं ना गीत? अभी हमें बाबा बुला रहे हैं। जो पुरुषार्थ करेंगे उसके लिए बाबा कोई दूर नहीं है, उसके मन में बाबा आते नहीं है प्रश्न नहीं होगा।
कभी भी मिल सकते हैं। हमेशा हमारे लिए बाबा इंतजार में है। बाबा को कोई नौकरी धंधा थोड़ी है, हर पल बाबा हमें welcome करने के लिए बाबा बैठे हैं। हमें जाना है। जो बाबा ने हमें मिलन की, वैसे कि ब्रह्मा बाबा जब थे, ब्रह्मा बाबा के द्वारा भी अव्यक्त मुरलियाँ भी चलती, कई मुरलियों में बाबा ने कहा भले बाप यहाँ बैठे हैं लेकिन तुमको याद वहाँ करना है, ऊपर में करना है। भले बाप यहाँ बैठे हैं, तो बाबा सिखा के गए ना, हमें मुक्त होकर जाना पड़ेगा ना बाबा के साथ, बाबा के साथ जाना है ना। तो हमको ये नहीं आए कि बाबा क्यों नहीं आते हैं, शायद तीसरा रथ लिया होगा बाबा, शायद वहां आता होगा, ये भ्रमित ना हो। भगवान का कर्तव्य जो हम सुना रहे थे, इतना विश्व भर में ब्रह्मा कुमारी के नाम से प्रख्यात हुआ, इतना हम महामूर्ख तो ना बने। भगवान का कर्तव्य है, भगवान ऐसा करेगा क्या? ये संस्था से भगवान नाराज हो गया क्या? थोड़ा हम समझे। भगवान अभी ब्रह्मा कुमारी संस्था से कुछ काम नहीं हुआ, अभी भगवान दूसरा संस्था खोलकर भगवान अपना काम करेंगे। <laughs> ये कितना समझदारी कहेंगे या बेसमझ कहेंगे? तो ऐसे बेसमझ हमें नहीं बनना। इशारे से समझ लेना, हमें भटकना नहीं है। भगवान हाथ हिला के हमें बुला रहे हैं, अब जाना है, अब जाना है। तुम गीत सुनते हो ना, अब घर चलना है। अब हमें इस शरीर से, शरीर के भान से मुक्त होकर वतन में जाने का पुरुषार्थ करना है। इस पुरुषार्थ में आगे बढ़ना है, भटकना नहीं है। समझा? समय कम है, इतना ही बहुत है। ओम शांति।